असलाम लाइकूम, वेलकम टू टेस्ट रॉन डिमाण आज हम बनाएंगे रमजान स्पेशल आलू कीमा कटलेट्स बहुत ही मज़े के बनकर ये तयार होगे और बनाना भी इसे बहुत आसान है बस इन टिप्स को फॉलोव करें तो आपके आलू फीमा कटलेट्स बहुत ही परफेक्ट बनकर तयार होगे तो रेसिपी को स्कीप ना करते हुए पूरी देखे और वीडियो को इंजॉय करें चलिए बनाना शुरू करते हैं आलू फीमा कटलेट्स सबसे पहले हम लेंगे एक कड़ाई और उसमें डालेंगे वन टेबल स्पून ओइल ओइल हमें ज्यादा इस्तिमाल नहीं करना अगर ओइल ज्यादा इस्तिमाल करेंगे तो कटलेट्स फट सकते हैं अब हम इसमें एड करेंगे दो मीडियम साइस के प्यास बारी कटिंगे और इसे ट्रांस्परंट होने तक हम फ्राई करेंगे प्यास हलकी सी गुलावी हो गई है अब हम इसमें एड करेंगे अद्रक लेसन का पेस्ट वन टी स्पून अग्रेत के अध्रक लेसन की खच्छी समेल जाने तक हम इसे अच्छे से प्रॉय कर लेंगे अध्रक लेसन अच्छे से प्रॉय हो गया है अब हम इसमें मसाले एड़ करेंगे हल्दी एड़ करेंगे half teaspoon लाल मिल्क पाॉड़र two teaspoon टेस्ट मुटाबिको इन मसालों को मिची तेल में अच्छे से भूनें और एड़ करेंगे में इनक्तिके ब्यू ermूटेli में मौन यसाया अच्छ वी, पूश होना, अदीक अप्राश। वाधे जर्दन के ओसने अक्न का पानिया उतना है इसना क्वहिस। यह अच्छे से mix हो गया है और खीमे का पानी भी थोड़ा release हो गया है अब हम इसे ढखेंगे और low flame पर 5-6 मिनट तक पकने देंगे 5-6 मिनट के बाद देखिए खीमे का पानी भी थोड़ा सुख गया है अब हम इसे mix करेंगे और इसमें add करेंगे हरा धनिया, पुदीना और बारी कटी हुई हरी मिर्चे हाफ डिंगू का रस एड़ करेंगे इन तमाम चीजों को mix करते हुए अच्छे से भूनेंगे पीमे में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए हाइ फ्लेम पर इसका पानी हम अच्छे तरीके से सुखाएंगे और ये कीमा हमारा तयार हो गया है अब हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे और इसे अच्छी तरह से ठंडा होने देंगे एक किलो आलू को हमने अच्छी तरह से बॉइल कर लिया और इसे मैश करके फ्रीज में 10-15 मिनाट के लिए रख दिया था आलू अच्छे से सेट हो जाएंगे अब हम इसमें अड़ करेंगे बारी कटा हरा धनिया और पुदीना एक टी स्पून अड़ करेंगे काली मिर्ज का पाउडर और नमक डालेंगे टेस्ट के मुताबिर और इन तमाम चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आपको लगे कि मिक्सर थोड़ा पतला है तो आप इसमें कॉन फ्लॉर एड़ कर सकते हैं तू टेबल स्पून यह अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम इसे रख देंगे 10 मिनट के लिए फ्रीज में 10 मिनट के बादी यह अच्छे से सेट हो गया हाथों को ग्रीज करते हुए हम एक बड़े निंगू के साईस का पोर्शन लेंगे और इसे अच्छे से बॉल बनाएंगे और इस तरह से फ्लैट कर लेंगे ध्यान रहे कि इसमें क्रैक्स नहीं होने चाहिए अगर आलू मैश करते टाइम लंप सह जाए तो इसमें क्रैक्स पढ़ सकते हैं इसलिए आलू को अच्छे से मैश करें अब हम इसमें डालेंगे प्रिमा वन डेबल स्पून और इसे इस तरह से सील कर लेंगे और इसे इस तरह से अच्छे से शेप दे देंगे और ये तयार हैं हमारा आलू कीमा कटलेट प्राइ करने के लिए इसी तरह से हम तमाम कटलेट सयार कर लेंगे और ये कटलेट्स तैयार है प्राइ करने के लिए अब हम दो अंडे लेंगे और उसमें नमक डालकर इसे अच्छे से फेट लेंगे और कटलेट्स को इसमें डिप करेंगे एक चमच की मदद से हम इसके उपर भी अंडा एड़ करेंगे और इस तरह से हम ओईल में इसे डाल देंगे तेल बहुत ज्यादा गर्म नहीं होना चाहिए वीडियम होट ओईल में हम इसे फ्राइ करेंगे नीचे से अच्छे से जब प्राइ हो जाए जब हम इसे पलट लेंगे इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पलटना है बस दो से तीन बार इसे पलट कर हम अच्छे से फ्राइ करेंगे दो से तीन मिनट में ये अच्छे से फ्राइ हो जाएगा अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और ये तैयार हो गए हैं हमारे आलो प्रीमा कर्टलेट्स आप चाहे तो इसे हाथ से भी टाल सकते हैं हाथों की मदद से डालना इसे ज्यादा इजी होगा इसी तरह से हम दूसरा बैज भी फ्राइ कर लेंगे बस इतना ध्यान रखे कि इसे ज्यादा पलटना नहीं है आप देख सकते हैं कि ये कितने परफेक्ट बने हैं इलकुल भी नहीं तूटे आप लोग भी इन टिप्स को फॉलो करके ये रेसिपी को जरूर ट्राइ कर सकते हैं रमजान में इस रेसिपी को जरूर ट्राइ करें आप लोगों को जरूर पसंद आएगी अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को और बेल एकन जरूर दबाए ताके आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अल्ला हाफीज